शहर बारूत के धेर पर बसा हुआ है, हर्दा में कई पटाका फैक्टरियां चलाई जा रही है, न्यूज 18 ने ऐसी एक और अवैद फैक्टरि को ढून निकाला और बता दे आपको कि जहां वस्पोर्ट हुआ था उन्ही फैक्टरि के मालिकों की ये दूसरी फैक्टरि भी है घटना सल से 2 किलोमेटर के दूर पर है ये दूसरी फैक्टरि जो यहां पर अवैद तरीके से ये भी चलाई जा रही है, मौके पर बम और बारूत का जखीरा यहां से मिला है, जिनने आप तफसीरों में भी देख पा रहे हैं ये फैक्टरि भी यहां पर इलीगली चलाई जा रही थी और विस्पोर्ट कान के आरोपियों की ही ये दूसरी फैक्टरि भी बताई गई है जहां पर विस्पोर्ट हुआ वहां से 2 किलोमेटर के दूरी पर है अभी भी सुलग रही है लेकिन हम अभी उसी रोड पर एक किलोमेटर आगे हैं जहां पर एक दूसरी फैक्टरि आप देखिए किस तरह बारूद यहां पर आपको दिखाई दे रहा है यह रसी बम बनाने का काम चलता था यह पूरी फैक्टरि इलीगल तरीके से चल रही थी आप देखिए यहां पर रसी नजर आ रही है किस तरीके से यहां पर रसी बम बनाने का काम चलता था और इसके अलावा बड़ी संख्या में यहाँ पर लोग आते थे और यह बारूत की आपको देखिए बोरी भरी दिखाई देरी पतला किस कदर से लापरवाही की एक यह इस्थीती है कोई देखने वाला नहीं है कोई सुनने वाला नहीं है यहाँ पर हमने जब इस पैक्टरी पर कर पता चला कि यहाँ पर क्या इस्थीती है तो हम आपको और भी लोग दिखाते हैं जिन से बात करते हैं जिन से बात करते हैं इस्थानी रिवासी है जो यहाँ पर गुस्से में इखटा हो चुके हैं यह बता रहे हैं कि यहाँ पर जो फैक्टरी के जो लोग थे सब कल से घटना के बाद काम चोड़ कर भाज़ चुके यह देखिए आपको यह यहाँ पर किस तरह रसी बबाइज जाते हैं यह पूरी सुत्ली बबब जो आपको दिखाई दे रहे यह सारा यहां पर यह पर इने रंग करने के बाद हरे रंग में यहां पर रखा जाता है यह देखिए यह डबी लप्टाई यहां पर यह पूरी फैक्ट्री अभी सब लोग काम करने आले से भाग चुके हैं कोई दूर तक नजर नहीं आ बाद है और यह फैक्ट्री भी उसी व्यक्ति की है जिसने पता का फैक्ट्री को जो विश्पोट हुआ है हम आपको दिखाते हैं देखिए लाइसे नमबर यह लिखा है लाइसेंडारी सोमेश नंदला लगरवाल इस टाक रूम में इसकी समता है 1500 किलो ग्राम तो यह वो फैक वो आरोपी है जिसे कल पुलिस ने गिरवतार किया है जिसकी फैक्ट्री में इतना बड़ा कांड हुआ उसके बाद इस फैक्ट्री पे कोई देखने वाला नहीं है और कोई सुनने वाला नहीं है देखिए चारों तरफ बारूत का स्टॉक ही स्टॉक नजर आ रहा है यह द पर चारों तरफ रसी नहीं है यह फैक्ट्री भावत ही पारूद ही बारूद है लेकिन अभी तक ना कोई पूलीस का मेंकर अप्रसाशन का मेंकर इस फैक्ट्री को सील करने पहुचा है ना किसी ने इसकी सूध लिए यह देखिए तैयार रसी बंबिया दिखाई दे रहे ह चुक कि इस तरह लावारी सवस्था में पड़े निर्ड में बत्ती भी है शुतली भी है और यही फैक्टरी उसी आरोपी की है इस्थानी लोगों में भी बहुत गुस्था है कि आखिर इसको इतने लाइसेंस की मंजीर और बड़ी खबर आपको यहां बता रहे हैं हर्दा के SP को हटा दिया गया है यह आक्शन हुआ है हर्दा कांड में बड़ा आक्शन बड़ी कारवाई हुई है SP को हटा दिया गया है इस वक्त कि यह बड़ी खबर न्यूज 18 मद्रदेश 36 गड़ पर ये बड़ी अपडेट आपको बता रही है बड़ा आक्षन हुआ है पुलिस हेटकौर्टर में अटाच किया गया है हर्दा के SP को हटा कर पुलिस हेटकौर्टर में अटाच SP को माफ की जिगा हटाया गया है ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं तो हर्दा कांड में ये बड़ा आक्षन हुआ है बड़ी अपडेट जहां SP को हटाया गया है तो लगातार CM ने यहाँ पर सक्त मिर्देश दिये हुए है जो भी लापरवाही हुई है जो भी दोशी है उन पर कड़ी कारवाई की जाएगी नजीर बरेगा फैसला CM ने ये साफ कर दिया है तो हर्दा हादसे के बाद News 18 की टीम ने घटनासल के पास जांच की तो घटनासल से 2 किलोमेटर आगे रहिटा खुर्द में एक ऐसी ही फैक्टरी मिली यहाँ पर काम करने वाले मज़ूर भाग गए वहीं एक मज़ूर ने बादचीत में कहा कि धमाके के चलते वो दहशत में हैं करीब सौ मज़ूर यहाँ काम करते हैं जो सभी काम छोड़कर चले गए हैं लेकिन कई एकड में बारूद और बॉम फैला हुआ है क्या भ्रदा ब्लास्ट के पास जो घरणा हुई उस फैक्टरी से दो किलो मेटर दूर हम उस फैक्टरी पर पहुचे ये जो मों सीन खार कियी है यहांपर दिखता तो जो कुटिया जैसा कुछ नजर आ रहा इसमें बारूद भरा ववा है और कई मेट्रिक टन बारूद ही यहां पर जिसकी कोई देखने वाला नहीं जिसको कोई सुनने वाला नहीं यह फेक्टरी वालिक महसिंग खान कि फेक्टरी एह और यह पर हम यहां पर उन्हों व क्या नाम क्या है तो यह फारूख है बता रहें कि यहां कोई बारूद नहीं है यह फेक्टरी किसकी है यह तो यहां क्या इस्तीती फेक्टरी के लोग का है सब यहां पर यह बारूद वगरा दिख रहा है यह यह क्या है यह यहां पर फारूद बता रहें कि यह कोई बारूद सब खाली है यहां पर फेक्टरी माली का है अच्छा यह घटना हुई कल परसो या कोई कल और आज में आया कोई प्रसासन ने कितना स्टॉक है तो क्या केना उनका तो यह फेक्टरी कब से बंद हुई कल से सब मजदूर चले गए कि हमारा काम जैसे दस पंदर बीस लोग कर रहा है थे कल यह हाथसा हुऊ और वो चलेगा घर अपने सुबह दस बज़े अब यहां पर कोई भी आज की फिलाल में कोई मजदूर नहीं कोई मजदूर नहीं और आपका केना है कि सब काम नेमन उसार चल रहा किसी भी तरह की न्यूज 18 बीच हर्दा में मौजूद पुराने सबजी मंडी में आरोपी राजेश और सोमेश अगरवाल के घर भी पहुँचा और वहां के लोगों से बात चीप की यह जो सब्जी मंडी यह बजार एक बड़ा यहां के सारे रहवासी दुकानदार यहां पर इखटा हैं जो बहुत ही जादा गुस्ते में हैं यह लोग लगातार विरोध करते आये हैं कि आखिर इसको पटाका फेक्टरी को रहवासी इलाके में मंजूरी क्यों दी जाती थ हैं कि यह जो पूरी घटना हुई है इसका जो जिम्मेदार हैं पर क्या कारवें हम राजू के घर पर आप लोग यहां रहते हो क्या आप लोग क्या कहना आपका यह कितनी बड़ी हर्दा में घटना हुई हम यह कहना रहे हैं कि कमाना हस्पेडल में थे तो नहीं होती दरसा हैं सरकारी ताला कोई दी डाला अभी तक उनके घर पर कोई का रवाई हुई अभी तक उनके घर में फटाका उनके से बाहर कर दिया जाता दूकान खूल तो इसके आजू-वाजू दूकान खूल रगी है और इस से पहले भी बहुत सारे केस हुए जहां पटाके क्या बरे हुए क्या लग रहा है अपको इतना फटाका मिलेगा कि आप ठक जाओ को देख देखकर